हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ अर्पित और आपका स्वागत है लॉर्ड्स ऑफ लिटरेचर पर। दोस्तों, आज हम जिस बहुत ही मशहूर पोएम को डिस्कस करेंगे वो है William Wordsworth की the world is too much with us. ये पोएम एक sonnet है जिसे पेट्रार्कन फॉर्म में लिखा गया है। Wordsworth ने इस पोएम को 1802 में कंपोज किया था और ये पहली बार 1807 में पब्लिश हुई थी। इस पोएम में Wordsworth ने First Industrial Revolution के समय की दुनिया को उसके materialism और नेचर से दूरी के लिए क्रिटिसाइज किया है। Wordsworth का ऐसा मानना था कि ह्यूमैनिटी की स्पिरिचुअल प्रोग्रेस के लिए हमारा नेचर से जुड़े रहना ज़रूरी है, जबकि इस समय की दुनिया में इंसान नेचर से पूरी तरह अलग हो गया था और उसका पूरा ध्यान सिर्फ कमाने और खर्च करने में लगा रहता था। इसी चीज़ को क्रिटिसाइज़ किया है Wordsworth ने और इस पोएम की राइम स्कीम है A B B A A B B A C D C D C D. तो आइए चलिए शुरू करते हैं इस पोएम को और हमेशा की तरह शुरुआत करेंगे इसके टाइटल से। The world is too much with us. इसका मतलब है, इसके कई मतलब निकलते हैं, जैसे कि हम मनुष्य धरती पर बोझ बन गए हैं, या फिर ये दुनिया हमसे परेशान हो चुकी है, हमसे आजिज़ आ चुकी है। तो आइए चलिए इसके पहले स्टेंजा को देखते हैं। The world is too much with us, यानी कि हम मनुष्य इस धरती पर बोझ बन गए हैं। लेट एंड सून, या तो ऐसा लेट होगा, ऐसा बाद में होगा, या फिर ऐसा जल्दी ही होगा। और गेटिंग एंड स्पेंडिंग, कि कमाने और खर्च करने में we lay waste our power, हम जो है वेस्ट कर दे रहे हैं अपनी सारी पावर, सारी स्ट्रेंथ, सारी एनर्जी को किस चीज़ में, सिर्फ कमाने और खर्च करने में। Little we see in nature that is our, और हम इस दुनिया में बहुत कम ही देखते हैं जो कि हमारा है। नेचर में, नेचर जो कि हमारा ही है और इसमें हम बहुत थोड़ा ही देखते हैं। कहने का मतलब ये है कि ये नेचर जो कि वास्तव में हमारे लिए ही है और हम इसको पूरी तरह से इग्नोर करते हैं। हमें लगता ही नहीं है कि नेचर हमें कुछ ऑफर कर सकता है, इसमें हमारे लिए भी कुछ है, और हम पूरी तरह से केवल किसमें लगे हैं, कमाने और खर्च करने में, यानी गेटिंग और स्पेंडिंग में। We have given our hearts away, और हमने अपने दिल को, अपनी आत्मा को बेच दिया है। किस चीज़ के लिए? ए सॉर्डिड बून। सॉर्डिड का मतलब है ऐसी ह्यूमन फीलिंग्स जैसे कि इमोरैलिटी, सेल्फिशनेस, ग्रीड। और बून का मतलब होता है ब्लेसिंग या बेनिफिट। कहने का मतलब ये है कि materialism एक करप्ट और डिस्ट्रक्टिव ब्लेसिंग है जिसे इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने प्रोड्यूस किया है, और हम इसी के लिए अपनी आत्मा और अपने दिल को बेच चुके हैं और अब हमें जो है इस नेचर में कुछ भी अपने लिए दिखाई नहीं देता है। अब देखिए यहाँ पर थोड़ी नेचर की बात कर रहे हैं कि दिस सी, ये समुद्र, दैट बेयर्स हर बॉसम, जो अपना सीना तान कर खड़ा है टू द मून, चंद्रमा के सामने। तो ये समुद्र जो अपना सीना तान कर चंद्रमा के सामने खड़ा है, the winds that will be howling at all hour, और वो हवाएँ जो हाउलिंग कर रही हैं, हाउलिंग का मतलब होता है गरजना, तो जो गरजती रहती हैं ऑल आवर्स यानी हर समय, and are up gathered now like sleeping flower, और अभी वो गादर हो गई हैं यानी शांत हो गई हैं एक सोते हुए फूल की तरह। फॉर दिस, इसके लिए, फॉर एवरीथिंग, और हर चीज़ के लिए, we are out of tune, यानी कि हम लोग को इन सब चीज़ों से कोई लेना देना ही नहीं है, हम आउट ऑफ ट्यून हैं, तारीफ करना तो बहुत दूर की बात है, ये सब हमें बिल्कुल प्रभावित नहीं करता है। इट मूव्स अस नॉट, ये सारी चीज़ें हमें प्रभावित नहीं करती हैं। Great God, it moves us not का मतलब कि अब हमारा, हमें इस सब चीज़ से कोई लेना देना नहीं, ये चीज़ें हमको ज़रा भी प्रभावित नहीं करती हैं। ग्रेट गॉड, अब ये गॉड से कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं? I would rather be a pagan, कि मैं एक पैगन बन जाना पसंद करूँगा। किस चीज़ की तुलना में? Suckled in a creed outworn. Suckled का मतलब होता है न्यूट्रिशन गेन करना, यानी कि वैसे सकल का मतलब होता है ब्रेस्ट फीडिंग। तो मैं जो है एक ऐसी क्रीड यानी कि एक ऐसे धर्म, एक ऐसे मत जो कि अब आउटवर्न हो चुका है यानी जीर्ण हो चुका है, बिल्कुल नष्ट हो चुका है, उससे जो है मैं न्यूट्रिशन गेन करने के बजाय मैं क्या पसंद करूँगा? मैं पसंद करूँगा एक पैगन हो जाना। दोस्तों पैगन वो रिलीजन है जो क्रिश्चियनिटी के पहले यूरोप में पॉपुलर था, जिसमें नेचुरल थिंग्स की ही पूजा करी जाती थी। जब क्रिश्चियनिटी आई तो धीरे-धीरे ये पैगनिज्म वाला रिलीजन ख़त्म हो गया। तो ये गॉड से कह रहे हैं कि ग्रेट गॉड, देखिए उन्हें पूरी रिस्पेक्ट दे रहे हैं, लेकिन कह रहे हैं कि एक ऐसी क्रीड जो कि अब आउटवर्न हो चुकी है, उस पर सकल्ड होने के बजाय मैं एक पैगन बनना पसंद करूँगा। तो जब मैं पैगन बन जाऊँगा तो क्या होगा? So might I standing on this pleasant lea, तो जब मैं खड़ा रहूँगा इस प्लीजेंट ली में, ली का मतलब होता है चारागाह या घास के मैदान, तो जब मैं इस खुशनुमा घास के मैदान में खड़ा रहूँगा तो क्या होगा? हैव ग्लिम्सेस, तो मुझे ऐसे दृश्य दिखाई देंगे that would make me less forlorn, तो मुझे ऐसे दृश्य दिखाई देंगे जिससे कि मैं कम अकेला महसूस करूँगा। फॉरलॉर्न का मतलब होता है निराश या अकेला।
आगे देखिए, ये क्यों बता ये बता रहे हैं कि क्यों जो है ऐसी क्या वजह है कि मैं कम निराश महसूस करूँगा। Have sights of Proteus rising from the sea or hear old Triton blow his wreathed horn. देखिए, ये दो ग्रीक गॉड हैं। पहले हैं प्रोटस जो कि समुद्र के देवता हैं, और इनको जो है ये कह रहे हैं कि मैं समुद्र से निकलते हुए उनको देखूँगा। अगर मैं अकेला भी रहूँगा तो मैं वहाँ पूरी तरह से अकेला नहीं रहूँगा, समुद्र से निकलते हुए मुझे प्रोटस दिखाई देंगे, या फिर कौन दिखाई देगा, or hear old Triton blow his wreathed horn, या फिर मैं ट्राइटन को जो है देखूँगा। ट्राइटन भी एक समुद्र के देवता हैं जिनको मैं देखूँगा, जो कि अपना घुमावदार, रिथेड का मतलब होता है घेरेदार और हॉर्न का मतलब होता है एक शंख जैसा कोई चीज़ जिसे बजाया जाता है। तो ये प्रोटस को देखेंगे और ट्राइटन को देखेंगे, प्रोटस को समुद्र से निकलते हुए देखेंगे और ट्राइटन को अपना घेरेदार शंख बजाते हुए देखेंगे, यानी कि ये अकेला महसूस नहीं करेंगे। तो एक तरह से यहाँ पे क्रिश्चियनिटी को भी टारगेट किया गया है और कहा गया है कि क्रिश्चियनिटी जो कि अब पूरी तरह मटेरियलिज्म में डूब गई है, इसमें रहने के बजाय, इस विश्वास में बने रहने के बजाय मैं पैगन बनना बेहतर समझूंगा। तो दोस्तों, उम्मीद है कि ये पोएम आपको ज़रूर पसंद आई होगी और आपने अब तक ये चैनल भी सब्सक्राइब कर दिया होगा। अगर नहीं किया है तो अभी कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.